हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे IPC की धारा 215, 216 और 216 का के बारे में। यदि आप IPC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, आई बटन पर क्लिक करने पर उसका लिंक आपको यहां से मिल जाएगा। हम बात करते हैं IPC की धारा 215 के बारे में। IPC की धारा 215 क्या कहती है? ये कहती है चोरी की संपत्ति इत्यादि के वापस लेने में सहायता करने के लिए उपहार लेना। यानी कि किसी व्यक्ति ने कोई संपत्ति चोरी कर ली है और वो चोरी की संपत्ति को वापस करने के लिए तैयार है, लेकिन तैयार इसलिए है वो क्योंकि वो कुछ ना कुछ चाहता है, उसके बदले में कुछ ना कुछ उपहार चाहता है और वह ऐसी स्थिति में चोरी की संपत्ति को वापस कर देगा। इसको एक उदाहरण से हम समझें कि किसी व्यक्ति ने, किसी चोर ने किसी व्यक्ति की मोटरसाइकिल चोरी कर ली। अब मोटरसाइकिल वो उठा करके ले गया और ले जाने के पश्चात वो ये कहता है कि आप मुझे पाँच हजार या दस हजार रुपये चुका दें, मैं आपकी मोटरसाइकिल वापस कर देता हूं, लेकिन ये ध्यान रखें कि आप पुलिस थाने में रिपोर्ट ना करें, पुलिस में कोई कार्रवाई नहीं करें मेरे विरुद्ध, मैं आपकी मोटरसाइकिल लौटा दूंगा, लेकिन उसके बदले में मुझे दस हजार रुपये चाहिए। यदि कोई इस प्रकार का की बात करता है तो वह IPC की धारा 215 के अंतर्गत दोषी माना जाता है। तो IPC की धारा 215 को हम एक बार पढ़ लेते हैं कि इसकी लैंग्वेज में क्या लिखा हुआ है। समझ तो लिया हमने कि कोई चोरी की संपत्ति हो, उस चोरी की संपत्ति को वापस करने के लिए किसी उपहार की मांग की गई हो और पुलिस में कार्रवाई यानी कि कानूनी कार्रवाई न करने के लिए भी कहा गया हो, ठीक है ना। तो इसमें यह बताया कि चोरी की संपत्ति इत्यादि के वापस लेने में सहायता करने के लिए उपहार लेना। जो कोई किसी व्यक्ति की किसी ऐसी जंगम संपत्ति, जंगम संपत्ति का मतलब होता है चल संपत्ति। देखो अचल संपत्ति की बात नहीं है यहाँ पे, क्यों? क्योंकि चोरी की विषय वस्तु अचल संपत्ति नहीं हो सकती। चोरी की विषय वस्तु जो है वो चल संपत्ति ही हो सकती है। तो चल मतलब जंगम, तो जंगम संपत्ति के वापस करा लेने में जिसमें इस संहिता के अधीन दंडनीय किसी अपराध द्वारा वह व्यक्ति वंचित कर दिया गया हो, यानी कि उससे चोरी कर ली तो वो उसके अधिकारों से वंचित हो गया, सहायता करने के बहाने या सहायता करने के बाबत कोई परितोषण लेगा या लेने का करार करेगा या लेने के लिए सहमत होगा, जब तक कि वह अपनी शक्ति के सभी साधनों को अपराध, अपराधी को पकड़ने के लिए, अपराध के लिए दोष सिद्ध कराने के लिए उपयोग में न लाए, यानी कि कोई कानूनी कार्रवाई न करे। दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि दो वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा या जुर्माने से दंडित होगा या दोनों से उसको दंडित किया जाएगा। अब इसमें एक उदाहरण भी दिया हुआ है। ये उदाहरण 1922 का है। अब 1922 में इतनी मोटरसाइकिल, इतनी, इतने वाहन नहीं चलते थे, तो उस समय मोटरसाइकिल की चोरी के मामले भी नहीं होते थे। तो यहाँ पर जो मामला दिया गया है वो है एक भैंस चोरी का। क्या हुआ था कि एक ये हरियाणा का मामला है, इसमें क्या हुआ था कि परिवादी की भैंसें चोरी चली गईं। अभियुक्त ने परिवादी के समक्ष यह प्रस्ताव रखा कि वह 200 रुपया, उस समय में 200 रुपये भी बहुत बड़ी बात होती थी, तो 200 रुपए दे और चोरों के विरुद्ध कार्रवाई ना करे तो उसकी भैंस लौटा दी जाएगी, उनकी भैंसें उन्हें पुनः वापस मिल जाएंगी। परिवादी ने इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया और पुलिस में रपट लिखा दी। यह धारण किया गया कि अभियुक्त इस धारा के अंतर्गत, यानी कि IPC की धारा 215 के अंतर्गत दोषी है। इस प्रकार से ये 1922 का मामला है। तो इस प्रकार से हमने समझा IPC की धारा 215 के बारे में। अब हम बात करते हैं IPC की धारा 216 के बारे में। IPC की धारा 216 क्या कहती है? ये कहती है ऐसे अपराधी को आश्रय देना जो अभिरक्षा से निकल भागा है या जिसके पकड़ने का आदेश दिया जा चुका है, यानी कि किसी लोक सेवक के द्वारा उसको पकड़ने का आदेश दिया जा चुका है, या वो पहले से किसी अभिरक्षा में था, जेल में था, पुलिस कस्टडी में था और वहां से वो निकल भागा है, और ऐसे व्यक्ति को किसी व्यक्ति के द्वारा आश्रय दिया गया है, तो आश्रय देने वाला व्यक्ति जो है वो दंडनीय होगा IPC की धारा 216 के अंतर्गत। क्या लिखा हुआ है कि जब किसी अपराधी के लिए दोष सिद्ध या आरोपित व्यक्ति उस अपराध के वैध अभिरक्षा से निकल भागा है अथवा ऐसे किसी लोक सेवक द्वारा उसको पकड़ने का आदेश दिया जा चुका है, उसको दंडित किया जाएगा। लेकिन दंडित करने के लिए जो प्रावधान है वो थोड़ा सा हम देख लेते हैं। क्या है? यदि वह कार, वह अपराध, यदि वह अपराध मृत्यु से दंडनीय अपराध है तो उसके लिए और उस व्यक्ति को मतलब जो है अपराधी को आश्रय दिया गया है, तो आश्रय देने वाले व्यक्ति को कितना दंड मिलेगा, यहां पर यह लिखा है। यदि वह अपराध जिसके लिए वह, वह व्यक्ति अभिरक्षा में था या पकड़ जा, पकड़े जाने का के लिए आदेशित था, मृत्यु से दंडनीय अपराध था वो, तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से, कौन व्यक्ति जिसने आश्रय दिया उसकी बात हो रही है, जो मृत्यु दंड से दंडनीय उसको तो मृत्यु दंड मिलेगा, लेकिन जिसने आश्रय दिया है उसको कितना दंड मिलेगा, तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित होगा, यानी जुर्माना भी लगेगा और सात साल तक की सजा भी हो सकती है उसको। अच्छा, एक बात और है कि यदि ऐसा अपराध जो है आजीवन कारावास से दंडनीय था या दस वर्ष से अधिक कारावास से दंडनीय था और ऐसे व्यक्ति को, ऐसे अपराधी को आश्रय दिया गया है तो कितना दंड मिलेगा। यहां पर यह लिखा है कि यदि वह अपराध आजीवन कारावास से या दस वर्ष के कारावास से, मतलब दस वर्ष से अधिक के कारावास या दस वर्ष तक, दस वर्ष तक का नहीं है, दस वर्ष से अधिक का कारावास, तो वह जुर्माने से रहित या सहित, यानी जुर्माना लग भी सकता है और जुर्माना ना भी लगे, दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष तक की हो सकेगी दंडित किया जाएगा, यानी तीन साल तक का उसको सजा मिल सकती है। अब यहां पर लिखा हुआ है अगला पॉइंट, यदि वह अपराध ऐसे दंड से दंड दंडनीय हो, कैसे दंड से, जिसमें दस वर्ष से कम की सजा होती हो, तो फिर उस अपराध का एक चौथाई अधिकतम जो दीर्घतम अवधि है, यानी कि आठ साल तक की सजा मिल रही हो, तो फिर इसको जिसने आश्रय दिया उसको दो साल तक की सजा मिलेगी, दो साल से कम की सजा मिलेगी, दो साल से अधिक की नहीं मिलेगी। यानी कि उस अपराध की दीर्घतम अवधि का एक चौथाई, एक बटे चार दंड से दंडित किया जाएगा। तो ये हो गई IPC की धारा 216 के बारे में। यदि किसी के व्यक्ति के द्वारा किसी अपराधी को आश्रय दिया गया है और उस अपराध की कैटेगरी कितनी है, आजीवन कारावास है, मृत्युदंड है या अन्य कोई अपराध है, तो उसमें बताया गया कि कितना अपराध होगा तो कितनी सजा मिलेगी। अब हमने ये पढ़ लिया, लेकिन यहाँ पर एक बात और है, आश्रय देने का जो मीनिंग बताया गया बताया गया है वो यहाँ पर पति द्वारा पत्नी को आश्रय दिया जाना या पत्नी द्वारा पति को आश्रय दिया जाना, वो इस धारा के अंतर्गत दंडनीय नहीं बनाता है। इन व्यक्तियों के अलावा यदि किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा आश्रय दिया जाता है तो वो IPC की धारा 216 के अंतर्गत दंडनीय होगा।
अब अब बात करते हैं IPC की धारा 216 का के बारे में। IPC की धारा 216 का क्या कहती है? ये कहती है लुटेरों या डाकुओं को आश्रय देने के लिए शास्ति, यानी कि लुटेरे हों या डाकू हों, उनको किसी व्यक्ति के द्वारा आश्रय दिया गया हो तो उसके लिए कितना दंड मिलेगा, यहां पर यह बताया गया कि जो कोई यह जानते हुए या यह विश्वास करने का कारण रखते हुए क्या कि कोई व्यक्ति लूट या डकैती हाल ही में करने वाला है या करके आया है, तो यदि और या, या फिर वो उसको जो है करने के लिए सुकर बना रहा है, सुकर बना रहा है यानी सुविधाजनक बना रहा है, मतलब कि डाकुओं को, लुटेरों को आश्रय दे रहा है, उनको सुविधा दे रहा है और उनको उस कार्य में उस वो कार्य कर पाए, यानी कि लूट या डकैती वो कर पाए, इसके लिए वो सुविधा प्रदान कर रहा है, तो क्या या फिर उसको जो है अपराध के दंड से बचा रहा है, अपराध किनको, लुटेरों को या डाकुओं को वो बचा रहा है, काय के लिए कि उनको कोई अपराध ना में, कोई अपराध का दंड ना मिल सके, तो वह कठिन कारावास से, जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने से भी दंडित होगा, यानी जुर्माना भी लगेगा और सात साल की सजा भी उसको हो सकेगी जो डाकुओं को या लुटेरों को आश्रय देता है। अब हमने आप यहां पर पढ़ा IPC की धारा 216 का के बारे में। 216 खा भी लिखा हुआ है इसमें, लेकिन 216 खा को जो है निरसित कर दिया गया है, हटा दिया गया है भारतीय दंड संहिता से 1942 में। ये जो धारा है इसमें परिभाषा दी गई थी IPC की धारा 216 खा जिसको हटाया गया है, उसमें परिभाषा दी गई थी आश्रय की, कि आश्रय की परिभाषा क्या होगी, लेकिन इसको निरसित कर दिया गया है। तो आज की वीडियो में हमने पढ़ा IPC की धारा 215, 216 और 216 का। यदि आपको वीडियो से संबंधित यानी कि IPC से रिलेटेड अन्य धाराओं का अध्ययन करना है, पूरी की पूरी IPC का अध्ययन करना है, तो आप यहाँ पर क्लिक करें। यहाँ पर पूरी की पूरी IPC आई बटन पर क्लिक करने पर आपको मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत मिल जाए। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।